हेलो दोस्तों, let's crack it की explainer सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है। और इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे अबाउट diatoms. क्या होते हैं diatoms, इसके ऊपर UPSC क्वेश्चन पूछ चुका है और आगे भी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाएंगे क्योंकि एक, एक उभरती हुई टर्म के रूप में यहाँ पर ये वो निकल करके आया है। ठीक है, तो क्या होता है, कैसे होता है, इसको हम यहाँ पर जानेंगे। जनरली आप यहाँ पर सोचते हैं कि ये कोई फिजिक्स की टर्म होगी या फिर केमिस्ट्री की टर्म होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जनरली जो है वो हम एनवायरनमेंट के कंटेक्स्ट में पढ़ते हैं। ठीक है, एनवायरनमेंट के कंटेक्स्ट में हम इन चीज़ों को यहाँ पर पढ़ते हैं कि what is diatom, इसके क्या यूजेस हैं, मैं ये भी आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, इसीलिए हम लिमिटेड पॉइंट ही यहाँ पर निकालने की कोशिश करेंगे। जैसे आप समझने की कोशिश कीजिए कि diatoms आर यूकेरियोटिक, आपको जानने की ज़रूरत नहीं है कि what is eukaryotic. Unicellular मतलब इनके अंदर एक सेल होती है, ये फोटोसिंथेटिक होते हैं और ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। देखिए, ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स वो होते हैं जो कि, जो अपना जो फूड है वो खुद यहाँ पर बनाते हैं फोटोसिंथेसिस के ज़रिए। ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। कुल मिला के आपको ये ध्यान में रखना है कि diatoms जो हैं वो एल्गी होते हैं और मोस्ट ऑफ द एल्गी यहाँ पर फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं इन द Marine Ecosystem. जैसे टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की अगर हम बात करें तो पेड़ पौधे जो हैं वो यहाँ पर आपका फोटोसिंथेसिस करते हैं, सूरज की जो प्रकाश है आपका और यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के इधर आपका कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन वगैरह रिलीज़ करते हैं। उसी तरीके से आपका जो है diatoms है, diatoms एक तरीके की एल्गी हैं जो कि Marine Ecosystem के अंदर फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं। Marine Ecosystem के अंदर और भी ऐसे एलिमेंट होते हैं लाइक फाइटोप्लैंक्टन्स वगैरह हैं, ठीक है, या फिर आपके आ, आ, कह सकते हैं कि साइनोबैक्टीरिया हैं जिनको ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं। कुछ और भी हैं जो कि आपके फोटोसिंथेसिस का वर्क करते हैं इन द Marine Ecosystem. ठीक है, तो ये ऑटोट्रॉपिक होते हैं, ये फोटोसिंथेटिक होते हैं ऑर्गेनिजम्स। ओके, इनकी रेंज भी काफ़ी होती है, मतलब छोटे से लेकर के बड़े टू माइक्रोमीटर से लेकर के आपके 500 माइक्रोमीटर तक यहाँ पर होते हैं। डाइवर्सिटी रिच होती है, आपको पता है कि हर एक छोटी चीज़ की डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा यहाँ पर हो जाती है। And frequency of diatoms are primarily dictated by the environmental condition in the aquatic environment. Okay, तो बेसिकली एक्वेटिक एनवायरनमेंट में ही पाए जाते हैं। The psycho chemical composition in the sediment and water. Okay, ये चीज़ आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। They are cosmopolitan और मोस्टली जो है वो फ्रेश वाटर या मरीन हैबिटेट में देखने के लिए मिलते हैं। ओके, अराउंड द वर्ल्ड लगभग दो लाख के करीब इनकी जो अलग अलग तरीके की टैक्सोनॉमी यानी कि टैक्सा पाए जाते हैं। और इंडिया में भी आप देखें तो लगभग चौदह हज़ार के करीब फ्रेश वाटर और मरीन एक्वेटिक हैबिटेट के अंदर आपको जो Diatom है उसके टैक्सास देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, ये पॉइंट याद रखिएगा। They are the major source of atmospheric oxygen. ये एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन का मेजर सोर्स है। देखिए फोटोसिंथेसिस में होता क्या है कि सी ओ टू वातावरण से लेंगे, पानी जो है वो आपका जड़ों के जरिए नीचे से जाएगा, दूसरा सूर्य का प्रकाश आएगा, इधर में आपका कार्बोहाइड्रेट बनेगा, ऑक्सीजन रिलीज होगी। ठीक है, तो ऑक्सीजन रिलीज होना कहा जाता है कि ऑक्सीजन वातावरण में जा रही है, इसीलिए they are the major source of atmospheric oxygen. Okay, साथ ही साथ and a key player in organic carbon fixation on earth. पेड़ क्या काम करते हैं, पेड़ भी तो यही काम करते हैं कार्बन फिक्सेशन का, तो सेम काम जो है वो आपका Marine Ecosystem के अंदर एल्गी करती है और उस एल्गी का ही एक पार्ट है Diatoms, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर हो जाता है। Although some species are widely found, बहुत सारी स्पीसीज़ हैं जो आपको बहुत जगह पर मिल जाएंगी, लेकिन सीज़न और लोकेशन के हिसाब से कुछ स्पीसीज़ स्पेसिफिक भी हो जाती हैं, ओके। इनको बायोटिक इंडिसीज कहा जाता है, ठीक है। बायोटिक इंडिसीज का मतलब क्या है कि ये एज अ इंडिकेटर स्पीसीज़ यहाँ पर वर्क करती हैं। अगर कहीं पर ये पाई जाती हैं तो वहाँ का जो वाटर की क्वालिटी है वो अच्छी होगी and healthy of flora and fauna aquatic environment में आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो दिखाती हैं कि बायो इंडिसीज के रूप में यहाँ पर वर्क करता है, बायो इंडिकेटर के रूप में यहाँ पर जो है वो वर्क करता है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आपको यहाँ से पता होने चाहिए Diatom के बारे में। दूसरी चीज़, अब इसकी यूजेस की तरफ अगर हम आगे बढ़ें कि इसके प्रयोग क्या होते हैं। देखिए ये एक एल्गी है और फोटोसिंथेसिस कर रही है, मैराइन और फ्रेश वाटर इकोसिस्टम में पाई जाती है अराउंड द वर्ल्ड, ओके। तो यहाँ पर इसका जो यूज़ है वो बेसिकली जो ब्रॉड यूज़ है वो किया जाता है इन द Diatom एनालिसिस, और इसका जो यूज़ है वो फॉरेंसिक साइंस के अंदर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। फॉरेंसिक साइंस के अंदर इसका क्या यूज़ है, तो देखिए कभी-कभी क्या होता है कि मान लीजिए कोई बॉडी है, अ, कोई ह्यूमन बॉडी है, वो किसी वाटर बॉडी के अंदर हमें मिली, ठीक है। तो हमें ये पता करना होता है कि इसकी जो डेथ है वो ड्रोनिंग की वजह से हुई है, मतलब डूबने की वजह से हुई है, या फिर इसने जो है किसी मतलब इसकी डेथ बाहर हुई है और ये फिर बाद में इसको जो पानी है उसके अंदर यहाँ पर डाला गया है, ठीक है। तो in the in the case of murder और सुसाइड, ओके। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पर डिसाइड करने के लिए हम Diatom एनालिसिस का यूज़ कर सकते हैं। कैसे, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना। जैसे एक ज़िंदा पर्सन है, वो पानी में कूद गया, ठीक है, मतलब क्या है कि वो चिल्ला रहा है कि मैं डूबने वाला हूँ, मुझे बचाओ। मान लीजिए कि उसका वो जो है वो डूबने से मरने वाला है, ओके। तो उसके रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर Diatoms जो हैं वो यहाँ पर चले जाएंगे, क्योंकि वो वाटर के अंदर अभी जीवित है, पानी के अंदर जीवित है, सांस वगैरह लेगा तो Diatom उसके शरीर के अंदर जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो Diatoms हैं वो डिसेमिनेट हो जाएंगे in brain, brain, spleen, liver and bones. और माइक्रोस्कोपिक एनालिसिस करते हैं तो हमें पता चलता है कि उसके शरीर में Diatom है। क्यों है? क्योंकि उसने पानी के अंदर सांस ली, इसका मतलब वो डूबने से मरा है। दूसरी चीज़, अगर आपने उसको बाहर मारा, मतलब मर्डर हुआ उसका, और बाद में उसकी बॉडी को जो है वो पानी के अंदर फेंक दिया गया, तो पानी के अंदर उसने सांस तो ली नहीं, सांस नहीं ली तो Diatom उसके शरीर के अंदर गए नहीं, तो नो रेस्पिरेशन तो नो Diatom, उसके शरीर के Diatom नहीं मिलेंगे। तो इस तरीके से ड्राउनिंग इन्वेस्टिगेशन की जाती है कि बाहर मार के अंदर फेंका गया है या फिर वो डूबने की वजह से मरा है। इस तरीके से आपका ये पता यहाँ पर किया जाता है। तो बॉडी के अंदर Diatom की अगर प्रेजेंस है तो आप समझ लीजिए कि वो जो है वो डूबने की वजह से मरा है और अदरवाइज़ उसको पहले बाहर मारा गया और बाद में उसको बॉडी को अंदर फेंका गया। इस तरीके से आपको ये पता लगता है। Like in the case of Haryana आपको पता चलेगा कि 23 ओल्ड लेडी जो है उसको एक कुएँ से निकाला गया, एक वेल से निकाला गया और उसकी बॉडी पर कोई भी साइन नहीं थे। लड़की के जो फादर थे वो कह रहे थे कि ये मर्डर है, लेकिन जब इन्वेस्टिगेशन की गई तो पता चला कि उसके स्प्लीन में, फीमर में, ईटीसी में Diatom यहाँ पर हैं। Diatom अगर हैं इसका मतलब यह है कि उसकी जो मौत है वो डूबने की वजह से हुई है, कोई मर्डर का सस्पेक्ट यहाँ पर नहीं सामने आया। तो इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा Diatom के और भी रोल यहाँ पर हैं इन क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन, मैंने बताया एनवायरमेंटली और कमर्शियली भी इसके यूज़ काफ़ी सारे हैं। ओके, पोस्टमार्टम के दौरान ड्रोनिंग मतलब डूबने से मौत हुई है नहीं हुई है, ये मैंने आपको क्लियर कर दिया। Help in locating tracing the crime scene, crime scene को भी लोकेट कर सकते हैं। मान लीजिए कि कोई बॉडी कहीं और पर मिली है टेरेस्ट्रियल सिस्टम में और उसके शरीर के अंदर Diatom है, इसका मतलब यह है कि जो आपका Marine Ecosystem है वो उसके अंदर से ही निकल करके आई, क्राइम सीन इन्वेस्टिगेट करने के लिए यूज़ आ सकती है। जियोग्राफिकल लोकेशन आप इससे ढूंढ सकते हैं। मैंने बताया बायोटिक इंडिकेटर है तो एनवायरमेंटली बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब पानी की शुद्धता को यहाँ पर दिखाने का काम करता है। Use in ornamental design, ornamental design में यूज़ होता है, आप देख सकते हो इसकी इमेज। तो एक तरीके से ये आपको ऑर्नामेंट टाइप की चीज़ें ही यहाँ पर नजर आएंगी। Widely use in mineral filters, insulators in the industry, commercially use यहाँ पर इसका है। एक मेजर सोर्स है ऑक्सीजन वातावरण में जाती है क्योंकि फोटोसिंथेसिस करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करता है तो कार्बन फिक्सेशन का वर्क करता है। साथ ही साथ इससे रिलेटेड डायटोमाइट जो है वो नॉन टॉक्सिक इंसेक्टिसाइड है, तो इसको एज ए इंसेक्टिसाइड भी यूज़ किया जा सकता है। और तो और जो डायनामाइट है उसकी स्टेबिलिटी के लिए भी इसको एज अ कंपोनेंट यहाँ पर यूज़ किया जाता है। ओके, तो ये सब आपका diatoms के बारे में यहाँ पर आपको इतना पता होना चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो ये इतना आपको पता होना चाहिए। Thanks for watching, take care.